Hello everyone, welcome back to this channel. आज की वीडियो में अगेन मैं आपके साथ क्लास सेकंड के लिए हिन्दी का Exam Test Paper या सैम्पल पेपर शेयर कर रही हूँ। प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपके साथ English, math, EVS and GK से रिलेटेड क्लास सेकंड में बच्चों को Annual Exam में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा एंड चैनल पर भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप उसे जाकर चेकआउट कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपके साथ हिन्दी का Test Paper शेयर कर रही हूँ, जिससे आप इजीली बच्चों को Annual Exam के लिए प्रिपरेशन करा सकते हैं। पहला प्रश्न है, दिए गए अ से अंक तक की मात्रा से शब्द लिखिए। अ से अंक तक की जो मात्राएं होती है उनसे बच्चों को शब्द बनाना है। जैसे पहले दिया है अ, सो अ की कोई मात्रा नहीं होती है तो यहाँ हम कोई भी शब्द लिख देंगे जिसमें कोई भी मात्रा नहीं है। जैसे लिखा कमल, तो यहाँ पर भी कोई भी मात्रा नहीं है। नेक्स्ट है आ की मात्रा, तो इस तरह से आ की मात्रा हम बनाते हैं। Grade 1 में बच्चों को स्वर व्यंजन दोनों पढ़ाए जाते हैं एंड ग्रेड सेकंड में बच्चों को इस तरह से एक्टिविटी करने के लिए दी जाती है जिसमें, अ, कोई भी मात्रा दी जाती है और उससे रिलेटेड दो या तीन शब्द लिखने के लिए दिए जाते हैं। तो जैसे यहाँ पर आ की मात्रा से हम शब्द बनाएंगे तारा, यहाँ पर आ की मात्रा का उपयोग किया है। नेक्स्ट ई की मात्रा, छोटी की मात्रा का उपयोग करके हम लिखेंगे एक शब्द जैसे किताब। नेक्स्ट है बड़ी ई की मात्रा, इस तरह से बनाई जाती है तो यहाँ पर हम लिखेंगे शीतल। नेक्स्ट है ऊ की मात्रा, इस तरह से छोटा ऊ की मात्रा बनाई जाती है। इस मात्रा का उपयोग करके हम एक शब्द बनाएंगे जिसे जामुन। नेक्स्ट है ऊ की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा को इस तरह से बनाया जाता है एंड इसके लिए हम एक शब्द बनाएंगे जैसे धूप। नेक्स्ट है री की मात्रा, इस तरह से लगाई जाती है जैसे मृग। ए की मात्रा को इस तरह से लगाते हैं जैसे केला। ए की मात्रा इस तरह से होती है, इसका उपयोग करके शब्द बनाएंगे पैदल। ओ की मात्रा इस तरह से होती है, इसका उपयोग करके हम शब्द बनाएंगे जैसे रोटी। औ की मात्रा का उपयोग करके हम जैसे शब्द बनाएंगे मौसम। एंड अंग की मात्रा का उपयोग करके हम बनाएंगे पतंग। इस तरह से बच्चों को मात्राओं का उपयोग करके एक या दो शब्द आप लिखने के लिए दे सकते हैं। ये एक्टिविटी बच्चों को एग्जाम में पूछी जाती है तो आप इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next question, उचित शब्द का उपयोग करते हुए खाली स्थान भरिए। यहाँ पर कुछ शब्द दिए हुए हैं, यहाँ पर खाली स्थान में इन शब्दों को फिल करना है एंड वाक्य को कंप्लीट करना है। जैसे यहाँ फर्स्ट दिया है आंगन में का पेड़ था, तो यहाँ पर किसका पेड़ था, यहाँ पर क्या है सेब, तो यहाँ लिखेंगे हम आंगन में सेब का पेड़ था। नेक्स्ट है शिक्षक हमें क्या देते हैं, शिक्षक हमें ज्ञान देते हैं, तो यहाँ लिखेंगे ज्ञान। नेक्स्ट है हमारी, यहाँ स्पेस दी हुई है, मैं तीस बच्चे हैं, सो कहाँ पर तीस बच्चे हैं, हमारी कक्षा में, तो यहाँ लिखेंगे हमारी कक्षा में तीस बच्चे हैं। नेक्स्ट है श्री राम जी राजा दशरथ के पुत्र थे, तो यहाँ पर लिखा है पुत्र, तो यहाँ से लिखेंगे पुत्र थे। नेक्स्ट है सरिता ने क्या बजाई, बांसुरी, तो यहाँ पर हमें लिखना है बांसुरी बजाई।
नेक्स्ट है, उसने सारी सब्जियां कहाँ रखी? थैले में। तो यहाँ पर आएगा थैले। तो इस तरह से बच्चों को रिक्त स्थान वाली एक्टिविटी भी दी जाती है, जिनमें कॉमन सेंटेंसेस होते हैं, जिसमें बच्चों को सही शब्द को फील करना होता है, वाक्य को कंप्लीट करना होता है। तो इस तरह से आप बच्चों को एक्टिविटी करने के लिए दे सकते हैं। अगला प्रश्न है, जोड़ी मिलान करो। यहाँ पर एक वचन और बहुवचन से रिलेटेड एक्टिविटी दी हुई है। जैसे पहला है संतरा, सो संतरा का बहुवचन क्या होगा? संतरे। तो यहाँ पर लिखा है संतरे, यहाँ मैच करेंगे। नेक्स्ट है लड़का, सो इसे मैच करेंगे लड़के। तितली, सो तितली का बहुवचन होता है तितलियाँ। खिड़की का बहुवचन होता है खिड़कियाँ। मछली का बहुवचन होता है मछलियाँ। एंड नदी का बहुवचन होता है नदियाँ। तो इस तरह से बच्चों को एक्टिविटी करने के लिए दी जाती है। व्याकरण बच्चों को ग्रेड सेकंड में पढ़ाना स्टार्ट करते हैं, जिसमें बच्चों को इस तरह की एक्टिविटीज़ करने के लिए दी जाती है, तो आप करने के लिए दे सकते हैं। अगला प्रश्न है, विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखो। अपोजिट वर्ड्स लिखने के लिए दिए जाते हैं। इस तरह से आप करने के लिए दे सकते हैं। जैसे पहला दिया है रात, सो रात का विपरीत शब्द होता है दिन। सोना का अपोजिट या विपरीत शब्द होता है जागना। सुबह का होता है शाम। हंसना का होता है रोना। खाना का होता है पीना। उठना का होता है बैठना। आज का अपोजिट वर्ड होता है कल एंड ऊपर का होता है नीचे। तो इस तरह से बच्चों को विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखने के लिए भी दिए जाते हैं, तो आप इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं। अगला प्रश्न है, उचित स्थान पर चंद्रबिंदु। चंद्रबिंदु की मात्रा इस तरह से बनाते हैं और अंक की मात्रा इस तरह से बनाते हैं, को लगाकर शब्द को कंप्लीट करना है। इसे यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं, यहाँ पर मात्रा नहीं दी हुई है, यहाँ पर चंद्रबिंदु की मात्रा और अंक की मात्रा का उपयोग करना है एंड शब्द को कंप्लीट करना है। जिसे पहले दिया है आंचल, तो यहाँ पर हम चंद्रबिंदु का उपयोग करेंगे, यह होता है आंचल। नेक्स्ट है ड और डा लिखा है, तो यहाँ पर लिखेंगे डंडा। अगला दिया है गाँव, तो इसे हम चंद्रबिंदु लगाकर पूरा करेंगे गांव। सतरा, तो यहाँ पर आएगा संतरा। अगला दिया है चांद, तो यहाँ पर चांद हो जाएगा, चंद्रबिंदु का उपयोग करेंगे। अगला है माँ, यहाँ पर भी चंद्रबिंदु का उपयोग होता है। अंगूठा, तो अंगूठा बनाने के लिए चंद्रबिंदु का उपयोग करेंगे। यहाँ पर दिया है ठ और ड, तो इसे बनाएंगे ठंड। पतंग, तो यहाँ पर अंग की मात्रा लगाएंगे और यहाँ पर बनेगा कंगन। तो इस तरह से बच्चों को चंद्रबिंदु की मात्रा लगाकर भी शब्द बनाने के लिए दिए जाते हैं। तो इस तरह से आप बच्चों को एक्टिविटी करने के लिए दे सकते हैं। अगला प्रश्न है, समान अर्थ वाले शब्द लिखिए। इन्हें हम पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं, इंग्लिश में हम इन्हें कहते हैं सिमिलर मीनिंग वर्ड्स। तो इस ये भी बच्चों को एक्टिविटी करने के लिए दी जाती है। जैसे पहला दिया है पानी, सो पानी का समान अर्थ वाला शब्द क्या हो सकता है? जल। अगला है पुस्तक, सो पुस्तक की जगह हम लिख सकते हैं किताब। नेक्स्ट है सूरज, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं रवि। फूल, फूल का समान अर्थ वाला शब्द होता है सुमन, तो यहाँ पर हम लिखेंगे सुमन। नेक्स्ट अध्यापक, अध्यापक को और क्या लिख सकते हैं? शिक्षक।
अगला है आँख, सो इसका सेम मीनिंग वर्ड होता है नयन। जंगल को हम लिख सकते हैं वन। पहाड़ का सिनोनिम वर्ड या समान अर्थ वाला शब्द हो सकता है पर्वत। तो इस तरह से ये एक्टिविटी भी बच्चों को करने के लिए दी जाती है। तो आप इस तरह से बच्चों को समान अर्थ वाले शब्द याद करा सकते हैं। अगला प्रश्न है सही या गलत। यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, कुछ वाक्य दिए हैं, जो सही सेंटेंस है वहाँ पर राइट टिक करना है एंड जो गलत सेंटेंस है वहाँ पर क्रॉस का चिन्ह लगाना है। जैसे पहला है, खाना खाने से पहले हाथ धोना चाहिए, तो ये सही वाक्य है, खाना खाने से पहले हमें हाथ धोना चाहिए, तो यहाँ पर हम राइट टिक करेंगे। अगला वाक्य है, हमें रोज पाठशाला नहीं जाना चाहिए, ये रॉन्ग सेंटेंस है, हमें पाठशाला डेली जाना चाहिए, तो यहाँ पर क्रॉस का टिक करेंगे। नेक्स्ट है, हमें सदैव बड़ों की बात माननी चाहिए, तो ये सही वाक्य है, तो यहाँ पर हमें राइट टिक करना है। नेक्स्ट है, हमें रोज़ सुबह प्रार्थना करनी चाहिए, तो हमें रोज़ प्रेयर करनी चाहिए मॉर्निंग में, तो यहाँ पर राइट टिक करेंगे। नेक्स्ट है, हमें सभी का सम्मान करना चाहिए, ये भी सही वाक्य है, तो यहाँ पर हमें राइट टिक करना है। इस तरह से आप एक एक्टिविटी करने के लिए दे सकते हैं। अगला प्रश्न है, लिंग बदलिए। ग्रामर में बच्चों को जेंडर से रिलेटेड या लिंग बदलना इस तरह की एक्टिविटी करने के लिए दी जाती है। जैसे पहला दिया है लड़का, सो लड़का का अपोजिट जेंडर या विपरीत लिंग क्या होगा, लड़की, तो यहाँ पर हमें लिखना है लड़की। नेक्स्ट है दादा, सो दादा का विपरीत लिंग क्या होगा, दादी। माता का होगा पिता। बैल का होगा गाय। नेक्स्ट है घोड़ा, सो इसका विपरीत लिंग होगा घोड़ी। मुर्गा का होगा मुर्गी। नाना का अपोजिट लिंग होगा नानी एंड चाचा का होगा चाची। तो इस तरह से बच्चों को जेंडर चेंज करने के लिए, लिंग बदलने के लिए भी दिया जाता है। इस तरह की एक्टिविटी बच्चों को कराई जाती है, एग्जाम में भी पूछी जाती है। तो इस तरह से आप बच्चों को शब्द लिखकर उनके अपोजिट लिंग या अपोजिट जेंडर इस तरह से आप बच्चों को याद करा सकते हैं। अगला प्रश्न है, क्रिया शब्दों पर गोला बनाओ। यहाँ पर कुछ वाक्य दिए हुए हैं। यहाँ पर जो भी क्रिया शब्द है, क्रिया को हम इंग्लिश में बोलते हैं वर्ब, तो जो भी वर्ब है या जो भी क्रिया शब्द है उन पर हमें गोला बनाना है। जैसे पहला दिया है राम ने खाना खाया, तो यहाँ पर क्रिया शब्द कौन सा या वर्ब कौन सी है, खाया, तो यहाँ पर हमें सर्कल करना है। नेक्स्ट है वह रोज स्कूल जाता है, यहाँ पर क्रिया शब्द है जाना, तो इस पर हम गोला लगाएंगे। अगला है बच्चे दौड़ रहे हैं, सो दौड़ना एक वर्ब है, क्रिया है, तो यहाँ पर हमें सर्कल करना है। अगला वाक्य है रीना बहुत अच्छा गाना गाती है, वर्ब है गाना गाना, तो यहाँ पर गाती पर हमें सर्कल करना है। नेक्स्ट है श्याम रो रहा है, तो यहाँ पर क्राई, रोना एक वर्ब है, तो यहाँ पर हमें सर्कल करना है। तो इस तरह से बच्चों को वर्ब से रिलेटेड एक्टिविटी भी करने के लिए दी जाती है। अगला प्रश्न है विशेषण शब्दों को रेखांकित करो। विशेषण जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं एडजेक्टिव या डिस्क्राइबिंग वर्ड, उन शब्दों पर हमें लाइन खींचना है। पहला वाक्य है राम पढ़ाई में होनहार है, तो यहाँ पर विशेषण कौन सा है या जो एडजेक्टिव वर्ड है वो है होनहार। राम पढ़ाई में स्मार्ट है, तो राम को डिस्क्राइब कर रहा है होनहार शब्द, तो यहाँ पर हमें लाइन खींचना है। अगला है छोटे बच्चे बहुत शरारती होते हैं, तो यहाँ पर छोटे बच्चों की विशेषता क्या है, शरारती होना, तो यहाँ पर हमें अंडरलाइन करना है।
नेक्स्ट है, हमारा घर सुंदर है। हमारे घर को कौन डिस्क्राइब कर रहा है? सुंदर होना। तो यहाँ पर हमें लाइन खींचना है। नेक्स्ट है, वह मीठे फल लाया। तो यहाँ पर फ्रूट्स को डिस्क्राइब करने के लिए वर्ड यूज़ किया है मीठा, तो यहाँ पर हमें अंडरलाइन करना है। इस तरह से बच्चों को विशेषण या एडजेक्टिव से रिलेटेड एक्टिविटी भी आप करा सकते हैं। इस तरह से अगर आपके बच्चे ग्रेड सेकंड में हैं तो इजीली आप इस तरह की एक्टिविटीज़ बनाकर बच्चों को हिंदी से रिलेटेड कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनके आप इस तरह से प्रैक्टिस करा सकते हैं एंड ईजिली आप बच्चों को एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर जरूर करना। हम मिलते हैं एक अच्छे से नए वीडियो के साथ। Till then bye bye, take care.